हर हर महादेव, राधे राधे दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel निस्वार्थ ज्ञान पर। दोस्तों, ससुराल में राज करने के लिए ही जन्म लेती है ये चार नाम वाली लड़कियां। ये लड़कियां जिस घर में कदम रखती हैं उस घर को धन धान्य से भर देती हैं। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि कौन है वो लकी नाम वाली लड़कियां जो बेहद भाग्यशाली होने के साथ साथ गुणी भी होती है। तो आइए जानते हैं गुरुजी से उन लड़कियों के बारे में। लेकिन उससे पहले अगर आप महादेव जी के सच्चे भक्त हैं तो एक बार कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जरूर लिख दें। तो चलिए दोस्तों, सुनते हैं गुरुजी से इसके बारे में कि क्या कहते हैं वे।
दोस्तों, ससुराल में राज करने के लिए जन्म लेती है ये चार नाम वाली लड़कियां। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको ऐसी चार नाम वाली लड़कियों के बारे में बताने जा रहे हैं जो कि ससुराल में हमेशा ही राज करती है। इनके भाग्य में हमेशा से ही राजपाट, सुख संपत्ति, धन दौलत, रुतबा होता है। तो कौन सी है वो चार नाम वाली लड़कियां, आइए इस वीडियो के माध्यम से जान लेते हैं। लेकिन उससे पहले हम जानेंगे कुछ ऐसे महत्वपूर्ण vastu के नियम के बारे में जो स्वयं भगवान श्री कृष्ण ने युधिष्ठिर को बताए थे। जिन घरों में महिलाएं इन नियमों का पालन करती हैं तो ऐसे घर में सदा ही मां लक्ष्मी का वास होता है और ऐसे घर में सुख शांति, परिवार के सदस्यों के बीच प्रेम सदा ही बना रहता है। इसलिए आप भी Vastushastra के इन महत्वपूर्ण नियमों का पालन अवश्य ही करें। Vastushastra के अनुसार घर में सकारात्मक ऊर्जा अधिक होना आवश्यक है। श्री कृष्ण कहते हैं कि जहां पर स्त्री का सम्मान नहीं होता उस कुल का विनाश होता है, उस कुल को दरिद्रता का सामना करना पड़ता है, क्योंकि देवी लक्ष्मी ऐसे घर में एक क्षण भी नहीं रहती। तो चलिए जान लेते हैं भगवान श्री कृष्ण ने बताए हुए महत्वपूर्ण vastu नियमों के बारे में। लेकिन उससे पहले दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें। दोस्तों, पहली बात श्री कृष्ण कहते हैं कि प्रत्येक व्यक्ति के घर में ये पांच चीजें दूध, दही, घी, गंगा जल और शहद अवश्य ही होने चाहिए। जिस घर में भी है यह होता है, वहां पर कभी भी दरिद्रता नहीं आती है। इन चीजों को सबसे अधिक पवित्र माना गया है। दूसरी बात, घर के प्रत्येक सदस्य को खासकर बड़ी एकादशी के व्रत का अवश्य ही पालन करना चाहिए। एकादशी के दिन भर में किसी भी प्रकार का अनिष्ट कार्य न करें। एकादशी का व्रत सभी व्रतों में श्रेष्ठ है, इसीलिए इस दिन घर की शुद्धता बनी रहनी चाहिए। जिससे घर की स्त्री एकादशी के व्रत का पालन करती है उस घर में लक्ष्मी सदा ही निवास करती है। तीसरी बात, शाम के समय घर में मां लक्ष्मी का आगमन होता है। आप इस समय पर घर का मुख्य द्वार और खिड़कियां खुली रखनी चाहिए। रोज शाम को चाहे पांच मिनट के लिए ही सही, लेकिन आपको अपने सभी खिड़कियां और दरवाजे खुले रखने चाहिए। शाम के समय घर के मुख्य द्वार पर घी का दीपक अवश्य लगाना चाहिए। दीपक जलाते समय इस बात का ध्यान रखें कि दीपक के नीचे थोड़े अक्षत अवश्य रखनी चाहिए।
शाम के समय घर के आंगन में पानी का छिड़काव करें। रंगोली बनाकर देवी लक्ष्मी का स्वागत करने से मां लक्ष्मी प्रसन्न होकर आपके घर में प्रवेश करती है। इसलिए आपको सुबह के समय या शाम के समय अपने घर के मुख्य द्वार पर रंगोली जरूर बनानी चाहिए। चौथी बात, घर के मुख्य द्वार पर स्वास्तिक का चिन्ह बनाना चाहिए। स्वस्तिक अत्यंत शुभ चिन्ह है। यह घर को बुरी नजर से बचाता है तथा घर में नकारात्मक शक्तियां प्रवेश नहीं कर पाती हैं। पांचवी बात, हफ्ते में एक बार नमक के पानी से घर में पोछा लगाना चाहिए। नमक नकारात्मक शक्तियों को सोख लेता है और घर का वातावरण पवित्र करता है। स्नान करते समय भी पानी में थोड़ा सा नमक मिलाकर स्नान करना चाहिए, इससे तन की शुद्धि होती है। छठी बात, रोजाना चींटियों को शक्कर मिला हुआ आटा डालना चाहिए, इससे व्यक्ति की कुंडली के दोष दूर होते हैं। सातवीं बात, कुल देवी अथवा कुल देवता के वार के दिन घर में उनके नाम का दीपक लगाना चाहिए। जैसे अगर आपके कुल देवता महादेव है तो सोमवार का दिन महादेव का दिन होता है। ऐसे में सोमवार को विशेष महादेव के नाम का एक दीपक अपने घर के मुख्य द्वार पर रखें। आप तेल का दीपक भी लगा सकते हैं। महादेव आपके घर पर अपनी विशेष कृपा बरसाएंगे। तो इसी तरह से यह उपाय आप अपने कुल देवता या कुल देवी के लिए कीजिए। इससे कुल देवता प्रसन्न होते हैं और घर के सदस्यों पर अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखते हैं। आठवीं बात, किसी भी विशेष त्योहार या शुभ मुहूर्त पर काले तिल लेकर अपनी मुट्ठी में 3 बार फूंक मारी है। अब इन काले तिल को आप अपने घर की छत पर डाल दीजिए। इससे नकारात्मकता नष्ट होती है। घर पर अगर किसी की कुदृष्टि हो तो वह भी दूर हो जाती है। आपके शत्रु कुछ भी आपका बिगाड़ नहीं पाएंगे। तिल की उत्पत्ति भगवान विष्णु के मैल से हुई थी, इसीलिए इसमें बहुत शक्ति होती है। श्री कृष्ण कहते हैं, द्वार पर आई गौमाता और द्वार पर आए कुत्ते को रोटी आवश्यक है। खील आए पशु पक्षियों के लिए घर की छत पर अथवा बालकनी में पानी और खाद्य पदार्थ की अवश्य रखें। दसवीं बात, घर के रसोई घर में नित्य एक लोटे में पानी भरकर रखें और सुबह इस पानी को पेड़ पौधों में डाल दें। इससे सभी प्रकार के vastu दोष नष्ट होते हैं। तो दोस्तों, ये तो थी वह महत्वपूर्ण बात है जब भगवान श्री कृष्ण में सुख समृद्धि के लिए बताएं। आइए अब जानते हैं कौन से वो 4 नाम हैं जो अगर किसी भी महिला के हो तो ऐसी महिला करती है ससुराल पर राज्य। दोस्तों, शादी के बाद जब भी कोई लड़की अपने ससुराल जाती है तो उसे कई प्रकार के नियम कायदों का पालन करना पड़ता है। उसे अपने ससुराल के लोगों के अनुसार स्वयं को ढालना पड़ता है। हर घर का रहन सहन और उसमें रहने वालों की सोच बिल्कुल अलग होती है। ऐसे में इतने सारे लोगों के बीच जब एक लड़की बहू बनकर आती है तो उसे ही स्वयं के घर के माहौल के अनुसार ढालना पड़ता है। हालांकि कि सभी लड़कियां ऐसा नहीं करती, बल्कि कुछ लड़कियां तो इतने माहिर होती हैं कि ससुराल जाकर बाकी सबका रहन सहन ही बदल देती है और खुद अपने गोली चलाकर घर पर राज करती है।
दोस्तों, ससुराल जाकर सब कुछ अपने हाथों में कर लेना भी एक कला है जो सब में नहीं होती। ऐसे में आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से उन चार नाम वाली एलईडी डाकियों के बारे में बताने जा रहे हैं जो कि अपने ससुराल पर राज करने के लिए ही जानी जाती है। दोस्तों, इन लड़कियों में कुछ ऐसी खास बातें होती हैं जिसके कारण ससुराल में सिर्फ इनकी ही चलती है और यह अपने हुनर के चलते घर को बहुत अच्छे से संभालती भी है। दोस्तों, नंबर एक का नाम वाली लड़कियां। जी हां दोस्तों, ये नाम वाली लड़की डेकियां बहुत ही चालाक होती हैं। इन्हें दूसरे लोगों का दिल जीतना या उनसे अपनी बात मनवाना बहुत अच्छे तरीके से आता है। यह जब अपने ससुराल जाती है तो अपनी मीठी मीठी बातों से सबको अपनी ओर कर देती है। इसके बाद हर कोई इन्हीं की तारीफ करता है और इनके खिलाफ भी नहीं जाता। दोस्तों, इनकी यह कला इन्हें ससुराल में सबका फेवरेट बना देती है और यह वहां आराम से राज करती है। नंबर दो, एच वाली लड़कियां। एच नाम वाली लड़कियां भी बहुत ही हुनरमंद होती हैं। यह अपने हुनर से ससुराल वालों को खुश कर देती है। इनकी खूबियों को ससुराल के लोग भी नजरअंदाज नहीं कर पाते। इस प्रकार सबके मन में इनके लिए एक इज्जत बनी रहती है। इनके घर में आने से ससुराल वालों का सीना गर्व से चौड़ा हो जाता है। इसी कारण एच वाली लड़कियां भी अपने ससुराल पर सम्मान के साथ राज करती हैं। नंबर तीन, एम वाली लड़कियां। एम नाम वाली लड़कियां भी दूसरे लोगों के दिमाग को बदलना अच्छे से जानती है। अपनी बातों से किसी भी मनुष्य की सोच बदल सकती है। यह जब ससुराल जाती है तो स्वयं को वहां के लोगों के अनुसार नहीं ढालती, बल्कि वहां के लोगों को अपने जैसा बना देती है। इन्हें जीवन में बदलाव पसंद होता है। दोस्तों, नंबर चार, एस वाली लड़कियां। इस नाम की लड़कियां थोड़ी अलग टाइप की होती है। इन्हें गुस्सा भी बहुत जल्दी आ जाता है। यह अपने ससुराल में बड़े ही ठाट बाट के साथ रहती है। जो व्यक्ति इनका हक मारने की कोशिश भी करता है तो वह इनके सामने अधिक समय तक टिक नहीं पाता। और दोस्तों, ये ससुराल में सभी को अपने वश में करके रखती है। कई लोग तो इनसे खौफ भी खाते हैं। इस प्रकार से अपने ससुराल में रानी की तरह रहती है। दोस्तों, ये थी वो चार नाम वाली खास किया जो कि ससुराल में राज करने के लिए ही जन्म लेती है। वैसे आपका शुभ नाम की इस अक्षर से शुरू होता है, आप हमें कमेंट में जरूर बताइएगा।